दोस्तों, आज की कहानी है एक ऐसे बिजनेसमैन की जो कर्जे में डूब गया था। बहुत ज़्यादा कर्जा होने के बाद वो देश छोड़ के भागा नहीं था, पर वो एक पार्क में आके बैठा था और सोच रहा था कि मैं ये समस्या का समाधान कैसे निकालूं। और उसी समय वहाँ पर एक आदमी आता है और वो उसे कहता है कि अरे दोस्त, तू बहुत कष्टी दुखी दिख रहा है, तेरे दुख का कारण क्या है? ये बिजनेसमैन उसे कहता है कि मेरे ऊपर बहुत करोड़ों का कर्जा हुआ है और वो कर्जे से मैं बहुत परेशान हो गया हूँ। वो व्यक्ति कहता है कि देख, मैं एक ऐसा इंसान हूँ जिसके पास बहुत ही ज़्यादा संपत्ति है, मैं तुम्हें पाँच करोड़ का चेक दे दूँगा। ऐसा कह के वो इंसान इस बिजनेसमैन को पाँच करोड़ का चेक उसके हाथ में थमा देता है। उन पाँच करोड़ रुपए को अपने अकाउंट में लेने के लिए बैंक में एक पहला कदम रखने के पहले वो इंसान कहता है, मेरे पास तो ये पाँच करोड़ का चेक है, मैं उसे कभी भी मेरे बैंक में डिपॉजिट करवा सकता हूँ, पर क्या मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन है? ऐसा सोच के वो अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए काम करने लग जाता है। इसी प्रकार से पूरा साल गुजर जाता है और वो इंसान कहता है कि जिस तरह से इस इंसान ने मुझे पाँच करोड़ रुपए का चेक दिया था, अब एक साल होने के बाद मुझे उसे वापस दे देने के लिए जाना चाहिए। और फिर वह बिजनेसमैन उसी पार्क में वापस जाता है और फिर वहाँ पे उस आदमी को ढूँढने लगता है जिसे उसे वो चेक वापस देना था। उसी समय वहाँ पर एक सिक्योरिटी गार्ड उसे आके मिलता है। उसके हाथ में चेक देख के वो पहले उसे सलाम करता है और कहता है कि साहब, इतना बड़ा चेक लेके आप क्यों घूम रहे हो? तो वो कहता है कि एक साल पहले मुझे यहाँ पर एक आदमी ने चेक दिया था पाँच करोड़ रुपए का, वो तो मैं बैंक में डिपॉजिट नहीं किया, बट उसे मुझे ये वापस देना है। <laughs> सिक्योरिटी गार्ड बहुत जोर से हंसने लगा और वो कहने लगा कि अरे सर, ऐसा तो 20 से 25 लोगों को उस आदमी ने चेक दिए थे। वो एक मेंटल हॉस्पिटल से निकला हुआ पेशेंट था, उसके पास कोई पैसा नहीं था और ऐसे 20-25 लोग हमें हर रोज मिल रहे हैं कि जो चेक वापस करने के लिए उस आदमी को ढूंढ रहे हैं। सर जी, वो एक मेंटल था, क्यों आप उसकी बातों में आ गए? ये सुनने के बाद बिजनेसमैन तंग रह गया। बिजनेसमैन ने अपने व्यवसाय में पाँच करोड़ से ज्यादा मुनाफा कमा लिया था। अपने सारे कर्जे जो थे उससे वो अब दूर हो चुका था। अब इसके बावजूद अगर वो बिजनेसमैन कहता है वो चेक को देख के कि ये पाँच करोड़ का चेक क्या था, तो ये उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस बढ़ाने का एक दवाई था। दोस्तों, हमें भी बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं और उन चैलेंजेस के ऊपर अगर आपको जीत हासिल करनी है तो आपको एक ही चीज करनी है और वो है अपने आप के ऊपर विश्वास रखना है। अगर आप अपने आप के ऊपर विश्वास रखते हो तो आपको आपकी ज़िंदगी के सपने पूरे करने के लिए, आपके ज़िंदगी में जीतने के लिए वो हौसला मिलेगा और उस हौसले से आप एक अच्छा काम कर सकते हो। Wish you all the best.